अपने ही भाई Hrithik Roshan से नफरत करती हैं उनकी बहन Sunaina Roshan. अपने ही परिवार पर उन्होंने लगाए हैं गंभीर आरोप। फाइनली एक लीडिंग पोर्टल में दिए गए इंटरव्यू में Sunaina Roshan ने अपने परिवार और अपने भाई Hrithik Roshan पर गंभीर आरोप लगाते हुए काफी सारी बातें कही हैं, जिसमें बड़े ही शॉकिंग फैमिली ड्रामा सामने निकल कर आ रहे हैं। सुनैना ने इस इंटरव्यू में बताया कि किस तरह वो एक मुस्लिम जर्नलिस्ट से प्यार करती हैं और उनकी फैमिली उनके खिलाफ है। उन्होंने अपने पिता राकेश रोशन पर मारपीट करने का इल्जाम लगाया है और ये भी कहा है कि उनके भाई Hrithik Roshan भी परिवार का ही साथ देते हैं और उन्हें बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते। सुनैना ने कहा कि Hrithik ने उनसे एक वादा किया था जिसे उन्होंने तोड़ दिया। Hrithik ने उन्हें कहा था कि वो उनके लिए एक घर खरीदेंगे, लेकिन आज तक उन्होंने ऐसा नहीं किया। और तो और उनके परिवार वाले भी अब उनके खर्च के पैसों पर भी रोक लगा रहे हैं। अपने बयान में सुनैना ने कहा, पिछले साल मेरे पिता ने मुझ पर हाथ उठाया। उन्होंने कहा जिस आदमी से मैं प्यार करती हूँ वो एक टेररिस्ट है। अगर ऐसा वाकई है तो आखिर वो मीडिया में कैसे काम कर सकता है? क्या वो फिलहाल जेल में नहीं होता? मैं उसे पिछले साल Facebook पर मिली थी, लेकिन मैंने उसका नंबर सेव नहीं किया क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरे पेरेंट्स को ये बात पता चले। लेकिन मैं चाहती हूँ कि मेरा परिवार उसे एक्सेप्ट करे क्योंकि वो अब मेरी जिंदगी नर्क बना रहे हैं। मैं अब और नहीं झेल सकती। मुझे शादी के बारे में तो नहीं पता, लेकिन मैं उस इंसान के साथ रहना चाहती हूँ। इतना ही नहीं, सुनैना ने Hrithik Roshan के बारे में बताया, Hrithik ने मुझसे प्रॉमिस किया था कि वो मुझे अपना एक घर खरीद के देंगे। मैं जहां भी मुंबई में रहना चाहूँ वो मेरे लिए वो जगह खरीदेंगे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। और तो और जब मैंने अपनी खुद के लिए लोखंडवाला में एक अपार्टमेंट रेंट पर लिया तो उन्होंने कहा कि ये जगह बहुत महंगी है। क्या 2.5 लाख रुपए Hrithik Roshan के लिए महंगी हो सकती है? मुझे नहीं लगता। वो अपने वर्ड्स पर टिक नहीं पाए। मेरे परिवार वाले मुझे बहुत हैरेस कर रहे हैं। आपको बता दें कि सुनैना का ये बयान सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जिसे लोग बेहद क्रिटिसाइज कर रहे हैं। आपका इस पर क्या कहना है, कमेंट कीजिए और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल।